काउन कि या टो आई वैलकम बैक तूवार चानल कैसे हो दोस्तों वा गता है आप सब का हमारे के व्ह घर करने वाली हूं वैसे भी आप लोग के साथ सब कुछ सेयर करतीतु आप लूगे मैं डेली आपirdra से कुछ Сейчас टेली से करते हूं तो आज भी मैं कुछ शेयर करने वाली हूं और वो क्या है वो फ़स्त ब्लॉग आपने देखा होगा हमारा उसमें आपको पता चली गया होगा कि मैं चैने के दालकियों भी गोई थी दोस्तो आपने बहुत सारा प्यार दिया है हमारे सौपिंग वाले ब्लॉग में और अलू के टिक वाले में कम प्यार दिया है कि पहुतनी चलेगा इतना कभी कम ज्यादा प्यार गारता है तो अच्छा लगते है तो दूस्तों यह रहा चैने का दाल मेनी भी होया है और आज मैं इसका बनाओंगे कड़ी जो कि मुझे मुझे सासू मा ने सिखाय था मामी करने थिय दूग में क्षेट लाया है? इई अर मेरा बैचर आफ्ली नहीं बनाया, तरिया मेन आज पता नहीं को ड्रील नहीं चला था तो मैं वीडियो अप्लोड कर रही थी और अप्लोड कर रही थी फिर उसके बाद एडिटिंग वगएरा कर रही थी तो हो नहीं रहा था तो मुझे बहुत गुस्सा आ रहा हूँ, वह जब से हो और lumin शीर हो कि all the people खाका लिटा। teoleon. कभल बाँ अभर बनाने हैं तो उकर जाsınने है। क्योंकि बार पर गरम करना अच्छा नहीं लगता है अब बार पर गरम करने से टेस्ट भी खराब हो जाते हैं सब्जी का कि अच्छा बनाओंगी ठीक है बने रही है हमारे चैनल पर दोस्को हम आच के हैं किछन वे और मैंने अपना पॉडि का जो मसाला होता है मैंने तयार कर लिया है यह रही चैने की दाल और इसमें आप लूंब भी सकते हैं जीरा है लेसन है अगर आपको थोड़ा से चट पथा मैंने बदय दूस्के निकालने वह चलनी के था आपको नहीं इसको यहां जूड़ा से इसको मेलट करने के लिए तेल primus needle घणिए को यह तेल अएक। चानेंगे और दोस्तों आपको सिधा चान के दिखाने क्योंकि आपको पता है एक हाथ से वीडियो बनाना फिर एक हाथ से सुम्त करना मतलब पकॉडी भी बनाना अकेले नहीं हो पाता है न तो मैं चाहिए तो रिंग लाइट में भी लगा के कर सकती हूं बट वहां सी यहां पता है रिंग लाइट भारी भी है तो इसलिए मैं सिधा बना के मतलब पकॉडी को छान के प्राइब करके तब मैं दिखाऊंगी अब तो आप लोग बने रही है तो दोस्तों सब्सक्राइब बहुत जादा गर्मी है चल्मेंजी मैं चाहाँ तो पकॉडी आप लोग देख तो अलग से पकॉडी खाने मौट अच्छा लगता है चाहे के साथ तो मैंने थोड़ा से जादा पकॉडी चान लिया है और ले रहा मसाला दोस्तों मैंने आपको मसाला नहीं दिखाया क्योंकि बहुत जादा गर्मी लग रही थी इतना जादा कि कोई सीमा नहीं है इतना ज जालने के बाद और हाँ, हल्दी, फिर उसके बाद इतना मैंने पीज दिया है, और मैं जारी पकॉडी निकाले, और इधर मैंने चावल ही रख दिया है, चावल भीवारा हो रहा है, और तक- तक मैं पकॉडी निकाल लेती हूं, फिर आप लोग से मिलती हूं. तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं, किचन में कितनी गर्मी है, बहुत जादा गर्मी है, और पाल तो कुछ होई मत यार, पाल तो दम चेहरे पाला है, तो गुस्ता आ रहा है, तो दोस्तों, यह मैं बताने के लिए मैंने कोन उठाया है, गर्मी के लिए नहीं, तो यह मैंन जारी हूं, मसाले को प्राइ करने है, तो मसाला प्राइ करके मिलते हैं, दोस्तों, मैं बार-बार बोल लिए हूं कि पञ़ी चान के मिलते हैं, लेकिन 20-20 में, अगर मुझे टाइम मिल जारा रहा है, एक मिनट भी, तो मैं सोच ले हूं, आप लोग से थुड़ा सा सेयर कर कि मैं क्या कर दो नहीं कर रही हूं और यह लिप्स्टिक शेड जो मैंने आप सब को पिछले वीडियो में दिखा था मैंने भई लगारा थैंट तो मैं जा रही हूं ठीके त्यार करने तो दोस्तों पड़ी बैने जो है नीकाल लिया थै अब मैं चाह रही हुआ उसमे मसाला अंग रात कर विक अगां को साधे स्टमट में हैं में सब्सक्राइब 8 सुर्पीस형 गांग सबक्रें gelir सब्सक्राइब्स अपेस नहीं सब्सक्रामयाँ क्यों है क्योंकि ठाले कि उध्यकर आथ चाहुते तो की टोले सो और यह रहा बैटर, सहने के दाल की बैटर है और दोस्तों मुझे इसको नब पतीला में भिगोना था, मतलब बैटर बनाना था, बड़ते, मैंने इसी में बनाया था पकॉडीन, तो मैंने इसी में पाने टाल के इसका बैटर सेयार कर लिया है, अजिन ग्रेवी के लिए, मैं बैक करके दिखाते हैं, दोस्तों देखो यह रहा जिसका मैं बनाऊंगी ग्रेवी, जो मैंने थोड़ा सा अलग से निकाल रखा था, और यह रहा मसाला हम लगभग बुना चुका है पूरा, अज दोस्तों इसे देखके न मुझे अपने साधी के बाद जो जुवे वाला र अब मैं जा रहे हूं इसको इसमें एड करने हैं दोस्तों मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद पांच मिनट जब यह बॉइल हो जाएगा नो फिर उसके बाद हम पकॉडी एड करके पांच से दस मिनट और मैं इसको फ्राइक सॉरी य सब्स बनके रेडी है अब गर्मी आप लोग देखी सकते हैं तब तब वाई हो रहा है हम सबसा हावा ले ले लेते हैं हम आगे अपने रूम में तो सिप्ट इपनी है तो टॉइल कहा रहा है कि यार आप सब का भी हालाटक खराब होगा ओगा ना किचन बे जब मेरी इतनी हालटश खराब हे जो की की अ कल मतलब अच्छी जगा pace किचन बालकनी मोटा न तो और अच्छा होता गर्मी पता नहीं चलता किचन अंदर इसे लिए जाधा गर्मी लगती है तो चलिए कोई बात नहीं दोस्तों को मैं क्कट एक लिए दोस्तों सबसे मोर्ग इंपॉर्टेंट आपको मैं बता दो आप सबको पता ही होगा कड़ी का जान है खटा तो अगर आपके पास नेवोडर्मी दालें खटाई एक这 लिलीर्य डालें दाई, दहिए तो दोस्तों यह रहा आज का हमारा रेशिपी और दोस्तों आप सब को अगर हमारा ब्लॉक पसंद आया है तो वीडियो को प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले बहुत मेंनत लगता है आद वीडियो बनाना खाना बनाना इत्ति जर्मी में देख रहे हो दोस् यह ऐसे ही बनता है आप क्या कोई और तरीका बनता है क्योंकि सब के खाने का और बनाने का अंदाज अलग-अलग होता है मुझे कमेंट्स में जरूर बताईएगा तो गाइस मिलते हैं नेक्ट्ट मीडियो में बब बाई